देखिए, phrasal verb की इंपॉर्टेंट सीरीज चलाई जा रही है जिसमें कि दो वीडियो हो गया है। पिछली दो वीडियो में आपने देखा कि पुट के साथ कौन-कौन सा phrasal verb लगता है और साथ ही साथ गेट का भी आपने देखा। अब ये तीसरा वीडियो है, इसमें आप देखेंगे कि लुक के साथ कब अप लगता है, कब इनटू लगता है, कब आउट लगता है, कब ओवर लगता है, डाउन कब लगता है, ऑन एट कब लगता है और लुक आफ्टर कब लगता है। यहाँ से आपके एग्जाम में निश्चित तौर पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इन सीरीज़ में लुक बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप ज़रूर इसको लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में हम आपको कुछ एग्जाम्पल्स भी कराएंगे ताकि आपका एकदम 100% क्लियर हो जाए। आइए पहले रूल देख लेते हैं कि लुक अप और लुक इनटू और लुक डाउन, ये सब का मीनिंग क्या होता है, कब कब ये प्रयोग किए जाते हैं। उसके बाद आप एग्जाम्पल्स को खुद सॉल्व करेंगे, उसके बाद आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आप चीज़ों को सीख पाएंगे। तो चलिए देखते हैं। आपके सामने है, आप एक पेन और एक कॉपी लेकर के बैठिए और जैसे जैसे मैं बोलूँगा आप नोट करते चलेंगे तो आपके लिए वो एक नोट्स भी तैयार हो जाएगा, ताकि आप आगे जब हम मॉक टेस्ट कराएंगे या जो भी कराएंगे आगे कहीं भी आप मॉक टेस्ट सॉल्व करेंगे तो उसमें वहाँ से देख पाएंगे अपने नोट्स में से। लुक का मतलब होता है, सिंपली अगर बात करें तो देखना। पहला फ्रेज है लुक एट। तो देखिए ये सब का जो क्वेश्चन है इनका सबसे ज़्यादा प्रयोग जो होता है फिल इन the blanks के सीरीज़ में होता है, जब फिल इन the blank कराया जाता है तो। लुक एट का मतलब होता है वॉच करना। अब देखिए वॉच का मतलब होता है, एक तो होता है लुक मतलब देखना, जनरली देखना, ठीक है, लुक एट मी। तो देखो जब आप किसी मूवी को देखते हो तो वॉच करते हो, है ना, I am watching a movie बोलते हैं। ये नहीं बोलते कि I am looking a movie, बोलते हैं I am watching a movie. तो वॉच का मतलब तो ही होता है केयरफुली, किसी चीज़ को केयरफुली देखना। अगर किसी चीज़ को केयरफुली देखने का सेंस आएगा तो लुक एट वहाँ पर लगेगा। नेक्स्ट समझते हैं लुक अप कब लगेगा। लुक अप का मतलब होता है सर्च करना। देखिए लुक अप का भी मतलब होता है सर्च करना, ठीक है, लुक अप का भी मतलब होता है सर्च करना और लुक फॉर का भी मतलब होता है सर्च करना, लेकिन दोनों में थोड़ा सा अंतर है। लुक सर्च तब लगाएंगे जब रेफरेंस देंगे या कंसल्ट करेंगे किसी चीज़ को। जैसे मान लीजिए कोई शब्द खोजना है, आप डिक्शनरी में खोज रहे हैं या किसी चीज़ का आंसर खोज रहे हैं, कोई क्वेश्चन है और आप बुक में उसका आंसर देख रहे हैं, तो वो चीज़ें खोई हुई नहीं है, ठीक है, वो कहीं ना कहीं लिखी गई हैं, आप उसको खोज रहे हैं। एक मतलब होता है। दूसरा ये भी होता है किसी चीज़ को इम्प्रूव करना, ठीक। और लुक सर्च, लुक फॉर तब लगता है जब, अ, सर्च करना होता है, लेकिन किस चीज़ को, हिडन चीज़ों को। जैसे आपकी बाइक खो गई या कुछ भी खो गया तो आप बोलते हैं I am looking for my bike, I am looking for my book. आपकी किताबें खो गई हैं, आपका टी शर्ट खो गया है, I am looking for my T shirt, ठीक है। नेक्स्ट समझते हैं लुक ओवर कब लगता है। लुक ओवर और लुक थ्रू दोनों का मतलब होता है एग्जामिन करना, लेकिन लुक ओवर का मतलब होता है एग्जामिन करना बट केयरफुली एग्जामिन करना, लेकिन कैसे, केयरफुली एग्जामिन करना। समझ में आ रहा है।
और इसका मतलब होता है एग्जामिन करना क्विकली, क्विकली का मतलब सनसनी निगाहों से देखना, है ना। चलिए आगे भी समझ लेते हैं। छठवां में क्या सिस्टम है, इसमें देखिए लुक इनटू और लुक डाउन अपान, ये दो चीज़ देखेंगे, और लुक अप टू। तो लुक इनटू समझते हैं। लुक इनटू का मतलब होता है इन्वेस्टिगेट करना, किसी चीज़ को इन्वेस्टिगेट करना, तो लुक के साथ इनटू लगता है, लेकिन इन्वेस्टिगेट के साथ इनटू मत लगा दीजिएगा, नहीं तो गलत हो जाएगा। इन्वेस्टिगेट मतलब भी होता है किसी चीज़ का इन्वेस्टिगेट करना, जांच पड़ताल करना, लुक इनटू। अच्छा, लुक डाउन अपान का मतलब होता है टू इंसल्ट समवन, किसी का इंसल्ट करने का जब अर्थ आएगा तो लुक डाउन अपान लगाएंगे, या टू मेक समवन इन्फीरियर, किसी को तुच्छ समझने का, किसी को छोटा समझने का अर्थ आएगा तो लुक डाउन अपान लगाएंगे। और उसी का उल्टा है लुक अप टू, किसी को रिस्पेक्ट देना होगा तो लुक अप टू प्रयोग करेंगे। याद कैसे करेंगे, देखिए डाउन का मतलब होता है किसी को नीचे कर देना, मतलब नीचा देखना, तुच्छ देखना, इंसल्ट करना, तो लुक डाउन अपान। और लुक अप मतलब अप मतलब ऊपर, ठीक है, ऐसे याद करेंगे, अप मतलब ऊपर का मतलब रिस्पेक्ट देना, ठीक। अच्छा, नेक्स्ट समझ लेते हैं लुक फॉरवर्ड टू, इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। लुक फॉरवर्ड टू, इसका मतलब होता है होप, उम्मीद करना। I am looking forward, I am looking forward to your good result, I am looking forward to meet you after your result, है ना। मैं क्या कर रहा हूँ, मैं उम्मीद भरी निगाहों से देखना, किसी चीज़ को होप करके देखना, एक्सपेक्ट करना किसी से फॉर समथिंग पॉजिटिव चीज़ों के लिए, ठीक। लुक आफ्टर, ये बहुत प्रचलित है, आपको पता ही होगा। लुक आफ्टर मतलब देखभाल करना, ठीक है, किसी चीज़ का केयर करना। लुक ऑन का मतलब होता है रिगार्ड्स करना या कंसीडर, किसी चीज़ को कंसीडर करना मतलब समझना, ठीक है, इसका मतलब होता है लुक ऑन। अच्छा, लुक टू का मतलब होता है बी केयरफुल अबाउट, किसी चीज़ के लिए केयरफुल होना, ठीक है। तो ये बारह हो गए, एक और है, एक और लिख लीजिएगा आप, look out for. Look out for का मतलब होता है किसी चीज़ के ताक में रहना, विजिलेंट, किसी चीज़ के ताक में रहना मतलब होता है ना कि कोई चीज़ आप किसी चीज़ के ताक में रहते हैं, जिससे वो लग रहा है कि आप कुछ खोज रहे हैं, है ना, उस सेंस में। तो ये हो गए आपके लगभग लगभग बारह और एक मैंने अलग से बताया तेरह। अब आइए आप एग्जाम्पल्स को देखिए और बताइए कि कौन सा इसमें सही हो सकता है। जैसे कि पहला क्वेश्चन आपके सामने है, you should dash the matter. इसी प्रकार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो क्या होगा, you should dash the matter, क्या करना चाहिए मैटर को, आपको मैटर को क्या करना चाहिए, look into, very good, look into, option number B सही होगा। क्या होगा, look into, you should look into the matter. Look into का मतलब मैंने क्या बताया था, लुक इनटू का मतलब इन्वेस्टिगेट करना, आपको मैटर का क्या करना चाहिए, इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए। नेक्स्ट है, अगला देखिएगा, I dash my account.
तो यहाँ पर क्या होगा? लुक ओवर। क्या होगा? Look over, option number B, look over. Look over का मतलब मैंने क्या बताया था अभी ऊपर पढ़ा है आपने, लुक ओवर का मतलब एग्जामिन करना, केयरफुली, किसी चीज़ को केयरफुली एग्जामिन करना। तो आपका अकाउंट है तो उसको केयरफुली एग्जामिन करेंगे ना, सनसनी निगाह से तो करेंगे क्योंकि अकाउंट है वो आपका, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो लुक ओवर एग्जामिन केयरफुली। तीसरा आपके सामने एग्जाम्पल है, बताइए इसमें क्या हो सकता है। We are dash the lost keys. अब देखिए यहाँ पर जो लॉस्ट का मतलब होता है खो गया है, तो इसकी जो चाबी खो गई है, वी आर क्या हो गया, चाबी खो गई है, तो क्या लगाएँगे यहाँ पर? Looking for, looking for, option number A सही होगा, लुकिंग फॉर। मैंने बताया लुक फॉर का मतलब या लुकिंग फॉर का मतलब क्या होता है, सर्च हिडन, मैंने लिखाया था ना सर्च हिडन। सर्च हिडन का मतलब खोई चीज, खोई हुई चीज़ों को खोजना, ठीक है। तो we are looking for the lost key, क्योंकि इस, इसकी जो की है, जो खोई हुई चाबी है, उसको क्या कर रहा है, खोज रहा है। वी आर लुकिंग फॉर, हम खोज रहे हैं द लॉस्ट कीज, अपनी खोई हुई चाबियों को, लॉस्ट कीज, खोई हुई चाबियों को, ठीक है। अब समझ में आया बात, आगे बढ़ते हैं। चौथा नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, बताइए यहाँ पर क्या सही हो सकता है। The eagle is dash prey. आपकी सुविधा के लिए हम बता दें कि प्रे का मतलब होता है शिकार। प्रे का मतलब क्या होता है? शिकार, ठीक है, प्रे का मतलब शिकार होता है। द ईगल, ईगल जो है वो क्या कर रही है, अपने शिकार के लिए विजिलेंट है। जो मैंने तेरहवां वाला बताया था विजिलेंट, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी होगा। मैंने बताया था looking out for, look out for बताया था ना, जिसका मतलब विजिलेंट होता है, मतलब किसी चीज़ के ताक में रहना। तो जो ईगल है वो अपने शिकार की ताक में है। अब समझ में आ गया, एग्जाम्पल दिए तब समझ में आ गया होगा तेरहवां वाला, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। लुकिंग फॉर आउट फॉर यहाँ पर सही था, ठीक ना। अगला है आपके सामने the Indian economy is now, क्या होगा यहाँ पर? The Indian economy is now, जो इंडिया की इकोनॉमी है इस समय क्या हो रही है, इंप्रूव हो रही है ना। लुकिंग अप, क्या होगा? लुकिंग अप। लुकिंग अप का मतलब मैंने बताया था सर्च या कि फिर इंप्रूव। क्या बताया गया था? सर्च या कि फिर इंप्रूव, लुकिंग अप, ठीक है। लुकिंग अप, लुक अप का मतलब इंप्रूव बताया था मैंने, तो आप देखिएगा लिखे होंगे तो लुक अप का मतलब इंप्रूव होता है। तो इंडिया की इकोनॉमी जो है वो क्या हो रही है, इंप्रूव हो रही है। Option B is right here. Next की तरफ बढ़ते हैं। My uncle, My uncle dash me, ये वाला क्वेश्चन हम आपको कराए थे, याद आ रहा है? अगर याद आ रहा होगा तो तुरंत सही कर देंगे। जो मेरे अंकल हैं वो मेरी क्या करते हैं? देखभाल करते हैं। तो देखभाल के सेंस में क्या बताया अभी मैंने, फ्रेज ऊपर पढ़ाया मैंने, looks after, very good, look after या लुक्स आफ्टर, ठीक है, क्योंकि ये प्रेजेंट इंडिफिनिट है इसलिए लुक्स, लुक में एस लग गया, looks after, my uncle singular है। ये चीज़ें छोटी छोटी हैं, ध्यान दीजिएगा, है ना। तो my uncle looks after me, मेरे जो अंकल हैं वो क्या करते हैं, मेरी देखभाल करते हैं। लुक्स आफ्टर मतलब देखभाल करना। तो हमने आपको लगभग तेरह चीज़ें बताया कि लुक के साथ कब कब क्या क्या लगता है, और साथ ही साथ इनका एग्जाम्पल्स भी मैंने दिया, छः सात एग्जाम्पल। तो उम्मीद है कि आप लुक से रिलेटेड चीज़ें समझ गए होंगे। इसका मैं एक प्लेलिस्ट बना दिया हूँ, ठीक है। तो प्लेलिस्ट में बाकी के भी दो वीडियो हैं, आप उन दोनों को देख लीजिएगा। एग्जाम में बहुत ही रामबाण ये साबित होगा, क्योंकि इस प्रकार से क्वेश्चन, छोटे-छोटे क्वेश्चन आपने देखा, इसमें जो भी मैंने एग्जाम्पल कराया, छोटे-छोटे एग्जाम्पल्स होते हैं, और इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। ये क्वेश्चन क्या होता है कि जो बच्चा पढ़ा रहेगा वही सही कर पाएगा। तो इसी प्रकार से क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन बहुत बड़े-बड़े नहीं आते हैं, बहुत ट्रिकी बेस्ड होते हैं, मतलब कि आप अगर उस चीज़ को कभी पढ़े रहेंगे। इसीलिए क्या होता है ना कि जो बच्चा पढ़ा नहीं रहता है वो तुक्का मार के कभी एयरफोर्स में सेलेक्ट नहीं होता है। आपने बहुत ही, अ, कभी सुना नहीं होगा कि कोई बच्चा एकदम गधा था और तुक्का मार के सेलेक्ट हो गया। तो तुक्का बहुत कम चलता है। अभी तो थोड़ा सा माइनस मार्किंग हो गया है, जिस समय माइनस मार्किंग नहीं भी था उस समय भी तुक्का सेट नहीं हो पाता था, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चंस को थोड़ा सा घुमाया जाता है। तो जो बच्चा पढ़ा रहता है उसके लिए काफ़ी ईजी हो जाता है। अगर आप पढ़े हैं तो कितना आसान है, मान लीजिए कि पढ़े हुए हैं तो ये क्वेश्चंस कितने आसान हैं, नहीं पढ़े हुए हैं तो आपको सब एक ही तरह लगेगा, looking up to look after look on, सब एक ही जैसे दिख रहा है, तो कौन सा सेलेक्ट करेंगे, उसमें प्रॉब्लम्स हो सकती है, ठीक है। तो आप एक बार इस चीज़ों को अगर आप नोट कर लिए होंगे तो दोहरा लीजिएगा, तो आपका ये इम्प्रूव हो जाएगा, ठीक ना। बाकी, अ, पीडीएफ वगैरह के लिए आप Telegram पर जुड़ जाइए, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, या कि फिर आप द Sudheer Pandey भी सर्च करेंगे तो यहाँ पर सब्सक्राइब कर लेंगे Telegram का चैनल, और यहाँ पर हम आप देख सकते हैं इस प्रकार से पीडीएफ और बाकी जो लिंक्स वगैरह हैं वो हम भेजते रहते हैं। क्योंकि लिंक क्या होता है, कई बार, अ, वीडियो अपलोड करते हैं तो आपके पास नोटिफिकेशन नहीं जाता यूट्यूब से, तो मैं वहाँ पर भेज देता हूँ, ठीक है। तो वहाँ पर जुड़ जाइए, द Sudheer Pandey सर्च करके। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।